हिंगनघाट नगर परिषद पर जल संपदा विभाग के पानी पट्टी की करीब नौ करोड़ की रुपए की थकबाकी है। ये रकम 25 फरवरी तक ना भरी तो पानी सप्लाई बंद करने का नोटिस जल संपदा विभाग ने दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप हिंगनघाट शहरवासियों को भरे धूप काले के मुहाने पर पानी संकट का सामना करने की नौबत आएगी।
जल संपदा विभाग ने नगर पालिका को 16 फरवरी को अंतिम सूचना देते हुए 25 फरवरी तक थकबाकी न भरने पर पानी सप्लाई बंद करने का इशारा दिया है। इसके पूर्व भी नगर परिषद को थकबाकी भरने के लिए बराबर नोटिस दी गई थी, लेकिन पालिका ने इस ओर अनदेखी की। अभी नगर परिषद पर तहसीलदार सतीश मासाल की प्रशासक के तौर पर नियुक्ति हुई है। उन्होंने थकबाकी भरने के लिए मुख्य अधिकारी को लिखित पत्र सूचना की थी। जो जरूरी है, जैसे पानी, बिजली, स्वच्छता इत्यादि को प्राथमिकता देने के लिए मुख्य अधिकारी को सूचित किया गया था, लेकिन मुख्य अधिकारी ने इस ओर अनदेखी किए जाने की बात प्रशासकीय अधिकारी तहसीलदार ने बताई। वास्तविक शासकीय अधिकारी का शासकीय महसूल की वसूली के लिए सहयोग होना चाहिए, लेकिन प्रत्यक्ष में कोई भी काम न होने से जल संपदा विभाग ने 25 फरवरी से शहर को पानी सप्लाई बंद करने का निर्णय लिया है। भरे धूपकाले के महीने में पानी सप्लाई बंद होने पर नागरिकों को पानी के लिए दर दर भटकने की नौबत आ सकती है। हिंगनघाट से INBCN NEWS के लिए रवि योनौरकर की रिपोर्ट।